2013 में उनके साथ ऐसा हुआ था जब उनको एक डिप्रेसिव एपिसोड हुआ था।
कुछ भी।
मैंने शुरुआत में ही कहा था कि कुछ लोग ऐसे हैं जो एसएसआर के केस को सपोर्ट नहीं करते हैं, लेकिन आज इतने दिन बाद कुछ लोग हैं जो सामने आकर के अब ऐसी बातें और ऐसी खबरें आ रही हैं कि अब एसएसआर के ऊपर फिल्म बनाने का ऐलान हो रहा है। जो लोग एसएसआर के अगेंस्ट बातें किया करते थे और आज वो इस पब्लिसिटी के होर में आज अपनी पब्लिसिटी कर रहे हैं। आज क्या है पूरा मैटर, इस विषय में बात करेंगे इस video में। दोस्तों, बात है 14 जून 2020 को जिस तरह से एसएसआर के साथ इस तरह से वो दुनिया से चले जाते हैं, उस वक्त पूरी तरह से देश भर में पूरी तरह से शोर हल्ला हो रही थी और उसी में से कुछ वहाँ के जो बॉलीवुड इंटरटेनर हैं, कोई लोगों का ट्वीट ना कोई लोगों की सीबीआई की मांग कुछ नहीं आ रही थी, लेकिन कुछ यूट्यूबर्स और कुछ न्यूज़ चैनल वाले एसएसआर के मामले को उठा करके सीबीआई की जांच कर रहे थे। लेकिन उसी के बीच में एक बंदा आता है जिसका नाम होता है रामू, जिसको राम गोपाल वर्मा, जो कि पॉलिटिकल मुद्दे पे फिल्में बनाता है, जैसे सरकार जैसी फिल्में या फिर रियल घटना पे ये इंसान फिल्में बनाता है। 26/11 मुंबई में जो अटैक हुआ था ताज होटल के पास, उस तरह की फिल्में इसने बनाई रियल स्टोरी से। तो उस वक्त इसने अगस्त महीने में, अगस्त 2020 में इसने ये बयान दिया था कि रिया जो है वो पूरी तरह से निर्दोष है, उसको ना कोई इसके एविडेंस है ना सबूत है, लेकिन फिर भी उसका कैरेक्टर एसिसिनेट हो रहा है, उसके साथ कॉन्स्पिरेसी हो रही है, उसको गलत साबित किया जा रहा है। जब रामू ने ये बातें जो कही तब सोशल मीडिया पे लोगों ने इनको ट्रोल करना शुरू कर दिया, लेकिन इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये कहते हैं कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे जो अच्छा लगता है मैं अपनी बात, मैं अपने विचार, मैं अपने ओपिनियन को रखता हूं और उसके बाद फिर पब्लिक का क्या रिव्यू आता है मेरे ओपिनियन पे, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये सीधा इन्होंने कह रखा। लेकिन जो अभी खबरें आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि उस वक्त की बात कुछ और थी और अभी की बात कुछ और है। यानी कि राम गोपाल वर्मा भी इस चीज़ को अब मानने लगे हैं कि अब जो केस है वो अलग दिशा धारा में ले लिया है। अब क्यों ऐसा कहा जा रहा है रामू के तरफ से, बताएंगे आपको। सबसे पहले आपको ये बता दें कि एक ऐलान आया है राम गोपाल वर्मा के प्रोडक्शन हाउस के अंतर्गत कि ये एसएसआर के ऊपर फिल्म बनाना चाहते हैं, क्योंकि रामू जो है वो बॉलीवुड इंडस्ट्री को बहुत ही फिल्मों में एक्सपोज कर चुके हैं। बहुत खामियां, किस तरह से वहाँ पे कास्टिंग काउच होती है, किस तरह से लड़कियों के सामने शर्त रखी जाती है कि ये करो तो मैं तुम्हें फिल्म दूंगा, कंप्रोमाइज़ करो तब मैं तुम्हें फिल्म दूंगा। तो इस तरह की जो उनकी नज़दीकियां हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री से लेकर के, तो वो आज चाहते हैं कि एसएसआर के साथ जो इस तरह की स्थिति हुई मैं पूरी दुनिया को दिखाऊं। आज भी वो इस चीज़ को मानते हैं, एक्सेप्ट करते हैं कि कहीं ना कहीं वो एसएसआर ग्रुपिज्म का शिकार हुआ है। जब SSR का मामला सामने आया तो पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री जो कांप गई, क्योंकि लोग अब एक्सपोज होने लगे थे उस वक्त और लोग अपनी प्रतिक्रिया जाहिर नहीं करना चाह रहे थे। उसी बीच में जब उसके ऊपर, रिया के ऊपर जिस तरह के एलिगेशन लगे, जिस तरह के आरोप लगे, और ये सत्य भी था, एनसीबी ने उनको गिरफ्तार भी किया था कि ऐसा आरोप लगा है उनकी फैमिली की तरफ से, SSR की तरफ से, कि रिया जो है वो SSR को ड्रग्स देती थी। ये आरोप लगा है उनके ऊपर, ज़बरदस्ती ड्रग्स देती थी और उसको हरास किया करती थी, ये सारी चीज़ें। और ड्रग्स एंगल में भी उनका नाम आया है कि वो पैडलिंग किया करती थी ड्रग्स का। उसका भाई शौविक भी इसमें लिप्त था। तो कहने का मतलब रिया ने एक इमोशनल कार्ड भी उसके बाद खेला कि इस तरह से मुझे डिफेम किया जा रहा है, मैं ऐसी नहीं हूँ, आप लोग मुझे इतना बदनाम क्यों कर रहे हैं, अगर ऐसी बात है तो मेरा भाई अभी उसकी स्थिति ऐसी हो गई है कि अब वो घर से बाहर नहीं निकल पा रहा है, वो अब कभी कॉलेज नहीं जा पाएगा, अगर वो कॉलेज जाएगा तो लोग उसको जीने नहीं देंगे, इतना ज़्यादा मजाक उड़ाएंगे। तो उन्होंने आज तक के एक इंटरव्यू पे ये सारी बातें कही थी। लेकिन राम गोपाल वर्मा जो हैं वो पूरी तरह से इस चीज़ों को पूरी बारीकी से देख रहे थे और बहुत चर्चा करने के बाद, बहुत चीज़ों का शोध करने के बाद उन्होंने ये ऐलान किया कि मैं इस पे फिल्म बनाना चाहता हूँ। आखिर SSR के साथ हुआ क्या और किस तरह से उनके साथ कॉन्स्पिरेसी हुई। अब बात यहाँ पे ये सामने आता है दोस्तों कि अगर SSR के ऊपर ये फिल्म बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले उनकी फैमिली, जो कि उनकी बहन है, उनके पिताजी हैं, उनकी माताश्री तो नहीं है, लेकिन जो उनके फैमिली हैं उनसे जब तक आप राय नहीं लेंगे और तब तक ये फिल्म बनाने का जो अधिकार है वो आपको नहीं मिल सकता है। सबसे पहला चीज़ तो ये शर्म की बात है कि आपको सीबीआई की फाइनल रिपोर्ट मांगने के बजाय आप ये कह रहे हैं कि मैं इस पे फिल्म बनाना चाहता हूँ। जिस इंसान को इंसाफ नहीं मिला, जिस इंसान को जस्टिस नहीं मिला, जिसके फैमिली वाले अभी भी एक आश और उम्मीद पे टिके हुए हैं कि आज नहीं तो कल SSR को जस्टिस मिलेगा, सीबीआई की एक फाइनल रिपोर्ट आएगी, इसी बीच में आप फाइनल रिपोर्ट मांगने के बजाय आप ये अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि मैं SSR के ऊपर फिल्म बनाऊंगा। किस बेसिस पे आप कर रहे हैं? क्या उनके पिताजी ने आपको पूरी तरह से क्लीन चिट दे दी कि आप जाइए इस पे फिल्म बनाइए कि मेरे बेटे के साथ क्या हुआ? सबसे पहले ये तो क्लियर हो जाए कि SSR के साथ उस दिन हुआ क्या था, आखिर उसके साथ कौन सी कॉन्स्पिरेसी हुई थी, उस दिन कौन-कौन उस चीज़ में लिप्त था, शामिल था। ये सारी चीज़ें जब तक पता नहीं चलेगी तब तक आप कैसे कह सकते हैं कि मैं इस मुद्दे पे फिल्म बनाना चाहता हूँ। रामू ये कहते हैं कि जो कुछ भी इसमें हुआ है SSR के साथ, अगर इसमें रिया गलती है तो मैं उसको पूरी तरह से एक्सपोज करूंगा। इसमें पूरी तरह से रिया का ड्रग्स केस में नाम आता है, उसको ड्रग्स देने का आरोप लगा है, तो ये सारी चीज़ों का खुलासा करेंगे राम गोपाल वर्मा इस मूवी में। लेकिन दोस्तों जिस तरह से SSR पूरे टीवी एक्टर की दुनिया का एक इतिहास उसने रच दिया, टीवी एक्टर के दुनिया का एक रोमांचक दुनिया को पूरी तरह से प्रेरित कर दिया, आज वो पूरी टीवी के दुनिया में एक रोमांचक इतिहास कहलाता है, एक मिसाल कायम करता है। रश्मि देसाई ने एक खुलासा किया था कि कोई भी टीवी एक्टर है या एक्ट्रेस है उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है और लोगों को, हम लोगों को प्रोडक्शन हाउस के चक्कर काटने पड़ जाते हैं। लेकिन SSR ने ये सारे चीज़ों का प्रूफ जो है वो सबको गलत साबित कर दिया था। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। रश्मि देसाई ने जो बयान दिया था कि हम लोग कोई भी प्रोडक्शन हाउस में फिल्म मांगने जाया जाते हैं, फिल्म मांगने जाते हैं, काम मांगने जाते हैं, तो हमें ये बोल करके भगा दिया जाता है, बेइज्जत करके वहाँ से हटा दिया जाता है कि तुम लोग एक एक्ट्रेस हो, तुम लोगों को रोज़ पब्लिक देखती है, अगर तुम लोग फिल्में बनाओगे तो कौन है जो तुम्हें ढाई सौ तीन सौ रुपये लगा करके फिल्म देखने जाएगा। तो इस तरह की एम्बैरेसिंग, इस तरह का उनको फील होता था जब उन्हें प्रोडक्शन हाउस में ऐसी बातें कहते थे। लेकिन ये सारी चीज़ों का जो लोगों के ऊपर जो पर्दा जो चढ़ा हुआ था कि कोई टीवी एक्टर या एक्ट्रेस फिल्म में आकर के काम नहीं कर सकता है, तो वो SSR ने आकर के पूरा मिसाल कायम कर दिया कि मैं फिल्म दुनिया में आकर एक इतिहास रचूंगा, मैं टीवी एक्टर हूं, इससे क्या हुआ। उसने वो सारी चीज़ों का एक मिसाल कायम किया एक फिल्म इंडस्ट्री में आकर के, जिससे वहाँ के माफिया, वहाँ के गैंगिज्म, वहाँ के ग्रुपिज्म लोगों को ये बातें खाली नहीं, और जिस तरह से उनका पूरी प्रोडक्शन हाउस से एंट्री बैन हो गई, ये अपने आप में एक बहुत शर्मनाक बात है। टीवी एक्टर गुरमीत ने तो यहाँ तक ये भी खुलासा किया है दोस्तों कि आठ साल पहले जब वो कोई भी फिल्म इंडस्ट्री में प्रोडक्शन हाउस में जाता था तो उसे धक्के मार के वहाँ से निकाल दिया करते थे और उसे कहते थे कि तुम लोग फिल्म बनाने के लायक नहीं हो। लेकिन इन सारे प्रथा को सुशांत सिंह राजपूत ने ख़त्म करा, जिस तरह से उन्होंने पूरे देश में, पूरी दुनिया में अपना नाम एक परचम लहराया। आप गुरमीत को जानते होंगे, खामोशियां जैसी फिल्म में उन्होंने काम करा, उन्होंने भी बहुत कोशिश करी, लेकिन जो SSR ने अपनी सक्सेस की ऊंचाइयों को छुआ शायद वो नहीं छू पाए। लेकिन जिस तरह से उन्होंने एक मिसाल कायम करा, आज की दुनिया में, आज के डेट में टीवी एक्टर और एक्ट्रेस के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है, और उन्होंने जो राह बना दिया वहाँ के लोगों के लिए एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी SSR ने दिया। अब दोस्तों, रामू ने जिस तरह से ये ऐलान किया है, क्या रिया की मुश्किलें बढ़ने वाली है? क्या रिया के ऊपर जो इतनी सारी जो इल्ज़ाम लगे हैं, क्या रामू ये सारी चीज़ें अपनी फिल्मों में दिखाना चाहते हैं? क्या जिस तरह से SSR के साथ ग्रुपिज्म, गैंगिज्म हुआ है, वो सारी चीज़ों को फिल्म के थ्रू पूरी देश और पूरी दुनिया को दिखाना चाहेंगे? लेकिन सवाल यहाँ पे ये उठता है कि जब तक सीबीआई की जब तक ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आ जाए, जब तक रामू को उनका फाइनल अप्रूवल ना आ जाए उनके फैमिली की तरफ से कि आप इस पर फिल्म बना सकते हैं, तब तक ऐलान करने से भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि एक फीलिंग्स, एक संवेदनाएं जुड़ी हुई हैं पूरे देश और पूरी दुनिया की तरफ से। अगर रामू ये सोचते हैं तो आप लोग क्या सोचते हैं इस विषय में? क्या SSR के ऊपर अभी फिल्म बनना सही होगा? हालांकि आप लोगों का क्या सोचना है इस विषय में, अपने विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।